दोस्तो आज का वीडियो बहुत अमेजिंग होने वाली है क्योंकि आज के वीडियो में हम ठाई से तीन साल के बच्चे को स्वर राइटिंग सिखाएंगे हिंदी में स्वर कैसे लिखना बच्चे को सिखाना है वो हम आज की वीडियो में जानेंगे नमस्कार दोस्तों स्वागत है आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल जेशी का ब्राइट बिंग अकेडमी में दोस्तों कैसे हैं आप आशा करते हों कि आप सभी अच्छे होंगे दोस्तों छोटे बच्चों को हिंदी की राइटिंग प्रैक्टिस आपको फाइब लाइन वाली नोट बुक में करवानी हैं जैसे आप देख सकते हैं ये फाइब लाइन वाली नोट बुक है आप हिंदी की writing practice बच्चे को इस notebook में करवाएंगे इस पर बच्चा easily लिखना सीख जाता है दोस्तों आपको हमारे चैनल में छोटे बच्चों को writing practice की ऐसी ही amazing videos मिलते रहेंगी जिससे आपको अपने बच्चे को writing work सिखाने में बहुत help मिलेगी तो चलिए दोस्तों अब हम बच्चे को लिखना सिखाएंगे सबसे पहले हम यहाँ पे sleeping line बनाएंगे उसके बाद हम इसकी जो first वाली line है वहाँ पे dot बनाएंगे बिल्कुल ऐसे उसके बाद हम इसमें और ऐसे लिखेंगे फिर हम standing line बनाएंगे और फिर बीच पे sleeping line बनाएंगे आप बच्चे को बिल्कुल इसी तरीके से वाग कराएंगे अब हम यहाँ पे आ लिखना सिखेंगे आ भी बिल्कुल आप ऐसी ही बनाएंगे अब यहाँ पे standing lines बनेंगे और फिर हम slipping line बना देंगे इसके बाद हम यहाँ पे छोटी इपनाएंगे इसके लिए हम यहाँ पे two dots बनाने हैं बिल्कुल इस तरीके से और फिर हम इस पे लिखना स्टार्ट करेंगे बिल्कुल ऐसे अब यहाँ पे बड़ी इ लिखेंगे आप बच्ची को बिल्कुल इस तरीके से वॉक कराएंगे बच्चा इजिली लिखना सीख जाएगा बिल्कुल ऐसे अब यहाँ पे हम छोटा हूँ बनाएंगे फिर हम यहाँ पे बड़ा उल लिखेंगे बिल्कुल इस तरीके से और एक जिसका ध्यान लखी आप जब भी बच्चे को लेटस लिखाएंगे आप उनको पढ़ के जरू सुड़ाएं यहाँ पे हम ए लिखेंगे देखें कितना इजिली हमने बना लिया आप अगर ऐसे ही बच्चे को वॉक कराएंगे तो बच्चा भी इजिली इसे सीख जाएगा यह देखें पिल्कुल ऐसे और उसकी बाद बच्चे को डॉट पे मैच करना है और बच्चा इजिली इसको कर लेगा अब हम यहाँ पे ओ लिखेंगे बिल्कुल ऐसे बिल्कुल इस तरीके से बच्चे को वॉक कराएंगे यहाँ पे हम आओ लिखेंगे बिल्कुल ऐसे डॉट्स बनाईए उसकी बाद आप स्टैंडिंग लाइन बनाईए बिल्कुल इस तरीके से और उपर स्पीब मात्राएं लगेंगे बिल्कुल इस तरीके से हम बच्चे को वॉक कराएंगे अभी हाँ पे हम आंग लिखेंगे बिल्कुल ऐसे कराएंगे अगर आप ऐसे बच्चे को वॉक कराते हैं तो बच्चा भी इंट्रेस्ट लेगा और आपको भी बच्चे को वॉक कराने में इंट्रेस्ट आएगा आप बिल्कुल इस तरीके से वॉक कराएंगे देखे कितना easily हमने ये चीज़ कर ली है दोस्तों एक चीज़ का हमेशा ध्यान रखिए कि आपको ये सारे letters एक साथ बच्चे को नहीं करवानी है आपको one-one letter करके बच्चे को walk कराना है मैंने इस पे सारे letters इसलिए करवाया क्योंकि इस पे वीडियोज बहुत जादा बन जाएंगी क्योंकि one-one letter करके बनाने पे काफे वीडियोज हो जाएंगी इसलिए मैंने सारे letters एक ही वीडियोज में करा दिये आप बच्चे को one-one करके कराएंगी और step by step आप बच्चे को walk कराएंगी तो बच्चा easily करना सीख जाएगा दोस्तो अगर आप हमारे चैनल पे नए हैं तो प्लीज हमारे चैनल को subscribe कीजिए अगर आपको वीडियोज पसंद है तो प्लीज वीडियोज को like कीजिए और बाकी parents के साथ भी share कीजिए Thank you